पत्यवाद में सीम सैनी का हुड़ा पर अटेक बोले सी एलियू के नाम पर करोडो रुपे खाने वाले आज हिसाब मांग रहे हैं हर्याना के मुख्पंद्री नायाप सिंग सैने फत्यवाद में भाजपगी रैली में कॉंग्रेस और पूर्वो सीम पर अटेक किया उन्होंने कहा कि आज जो लोग दस वर्षों का हिसाब मांग रहे हैं उनको आईना दिखाना चाहता हूं कि उनकी समय में किसानों की जमीने कौडियों की दाम में खरीद कर बुल्टरों को बेच दी जाती थी CLEU के नाम पर करोड़ों खाने वाले आज हिसाब मांग रहे हैं सीम कारिकरम के आरम मों में ये 255 करोड 89 लाख रुपे की दिकास पर योजनाओं का उदगाटन वाश लानियास किया भाजपा की रैली पुरानी अनाज मंटी में चल रही है इससे पहली हैली पैट पर भाजपा नेता अशोक तंवर ने बुके देकर उनका स्वागत किया सीम के साथ भाजपा की प्रदेश अद्यक्ष मुहनलार बडौली भी है राजसवासांसत सुभाज पराला पूर्वसांसत सुरिता अजुद्गल पतेवाद विदायक दूडाराम, रादिय विदायक लक्षमन नापा, जिलादेख्ष वलदेव ग्रोहा, चेर्मेन भारत भूशन मीडा, चेर्मेन वेद फुल्ला, प्रोफेसर रवेंद्र वल्याला, अशोक तंवर सहित तमाम नेताम मौजूद रहे विदायक बुडाराम की मांगबत्र पर सियम नायाब सैनी ने कहा कि विदायक में 42 मांगे रखी है, उन पर 10 करों का अनुदान देनी की घुटना करता हूँ, गाओं बडोपल में वन्याजीव चार केंद्र बनारे, रास्तों के बीच लगे विजली के खम्मोवा, घरों के उपर से गुसर रही तारों को फ्री में हटाने, वाड तेरा चौदा में वाडर भूस्टिंग ट्रिफ्मेंट, मीनी बाइपास के सुधारी करण की घुटना यहां प्लियम त्वारा की गई मुझे ये खुसी है कि भारतिय जनता पार्टी की सरकार में हर्याना एक, हर्यानवी एक की भावना से परदेश के हर खेतर में समान विकास किया है हमने जिला सहर और हलके से उपर उठ करके पूरे परदेश को एक द्रिष्टी से देखा है खेतरवाद, भाई भती जावाद से उपर उठ करके हमने पूरे हर्याना की तरक्की और खुसहाली के लिए पिछले दस वर्थों में योजनावत त्रिके से काम किया है आज मुझे इस वात का बड़ा ही अचर्ज भी हो रहा है कि जो विपक्स के नेता है, जो विपक्स के लोग हैं, भाईयों जिनके बही खाते खराब हैं आज वो लोग हमारे दस सालों का हिसाम मांगने के लिए निकले हुए हैं मैं उनको एक बात कहिना चाहता हूँ, कि आप अपने गिरे वहां में जांकर के देखें, उनकी सरकार कमिशन मोड में काम करती थी और हमारी सरकार मिशन मोड में काम करती है, और परदेश और देश का गती से विकास कर रही है, आदनिया नरेंदर मोदी जी के नेत्रितम में जमकि मैं आपको बीच में बताना चाहूंगा, कि उनके राज में बरष्टाचार चरम सीमा के उपर था, जिनके पास सिपारी सोती थी, यार सूखदार लोगों की जेव गरम करने के लिए पैसे होते थे, उने ही सरकारी नोकरी उनके कारेकाल में मिलती थी, इस बात के बार में भी हम सब को जानकारी है, हमेंने परदेश में सलसे बड़ा पहला काम ववस्था परिवर्तन का किया है, हमने ऐसे विचोलियों की दुकाने बंद करवा दी हैं, जो सरकारी नोकरी दिलवाने में या लोगों के सरकारी काम काज करवाने में भाईयो दलाली करते थे, ऐसे लोगों को हमने पिछले दसवर्थों में बाहर का रास्ता दिखाने का काम किया है हमने पर्देश में भैभरस्ताचार भाई बतीजावाद जाखपाद खेतरवाद से मुक्ति करके विक्षित बनाने का काम हमारी सरकार ने पिछले दस वर्थों के अंदर किया है मुझे ये आज जो लोग ये दस वर्थों का हिसाब मांग रहे हैं मैं आज उन लोगों को एक आईना भी दिखाना चाहता हूँ कि आपके कारेकाल में आपके समय में क्या क्या कारिया होते थे किसानों की जमीन कौर्डियों के भाव खरीद करके बिल्डरों को लव पहुँचाने वाले सरसे हिसाब आज हम से हिसाब मांग रहे हैं भाईयों हम सब जानते हैं हर्याना के अंदर कॉंग्रेस के समय में जब कॉंग्रेस की सरकार थी जो लोग आज हिसाब मांग रहे हैं वो भड़े भड़े किसानों की जमीन को दफा चार दफा साथ लगा करके उनको विल्डरों को देने का काम करते थे और आज ये हिसाब मांग रहे हैं जो लोग CLU के नाम के उपर क्रोड़े रुपईया खा जाते थे भाईयों वो आज हिसाब मांग रहे हैं जो लोग Jातपात, छेतरवाद, भाईवतीजाबाद की राजनीती करते थे आज वो हमसे हिसाब मांग रहे हैं उनके काले कार नामों से परदेश का बच्चा-बच्चा भाईयों परीचीत है हमारे कारेकाल में का हिसाब तो युवा देता है आज हरियाना परदेश का युवा हमारे कारेकाल का हिसाब दे रहा है